वेलकम दोस्तों, आप देख सकते रहेंगे ये Contactor साथ में ओवरलोड लगा हुआ है। जो बड़े बड़े सिस्टम रहते हैं, सेंट्रल एसी हो गया, एच वी ए सी हो गया, जो 3 फेज़ कंप्रेसर रहते हैं या फिर 3 फेज़ मोटर रहते हैं, उसमें ये यूज किया जाता है। ज़्यादातर हमारा पैकेज एसी, डक्टेबल एसी या फिर सेंट्रल एसी जो 3 फेज़ कंप्रेसर रहते हैं, हैवी रहते हैं, उसको प्रोटेक्ट करना इम्पोर्टेंट रहता है। बिना ओवरलोड के, बिना प्रोटेक्शन के उसे चलाएंगे, अगर वो डैमेज होता है उसका तो ज़्यादा लॉस हो जाता है। तो उसके लिए ज़्यादातर ओवरलोड लगाया जाता है। नॉर्मल एसी में छोटे में भी लगाया जाता है, बट छोटे साइज़ के लगाया जाता है। ये बड़ा साइज़ का है, आप देख सकते रहेंगे। ये दोनों मॉडल है, एक्सिलरी Contactor इसे बोल सकते रहेंगे या फिर इसे जो थर्मल प्रोटेक्शन इसके अंदर रहता है। और ये कैसे काम करता है और इसका एम्पियर कैसे एडजस्ट करते हैं, कुछ सेटिंग वगैरह के बारे में जानेंगे। आप देख सकते रहेंगे यहाँ पर तीनों फेस आता है, जहाँ पर L one, L two, L three रहता है। Terminal one, terminal two, terminal three है। यहाँ पर देख सकते रहेंगे टी भी लिखा हुआ है या एल वन लिखा हुआ रहता है, आ, या फिर और अलग कोड कलर जो भी कंपनी का रहता है अलग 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 कोडिंग रहता है। उसी तरह से यहाँ पर भी देख सकते रहें लिखा हुआ है T one, T two, three लिखा हुआ है। जो यहाँ से तीनों फेस जो रहता है ये 4 पोल का है, देख सकते रहेंगे यहाँ पर 4 पोल है और दूसरा जो दिखाया 3 पोल का है, वो भी 4 पोल ही है बट उसमें 3 पोल जो नॉर्मल फेस है। ये चीज़ डिफरेंस इसमें। यहाँ से येलो कलर का जो देख सकते रहेंगे घड़ी के आकार का है, यहाँ से हम एम्पियर सेट करते हैं। हाँ, इसका एम्पियर आप देख सकते रहेंगे 8 एम्पियर है, 9 एम्पियर, 10 एम्पियर, 12 एम्पियर है। आ, इसे एडजस्ट करने के लिए हमें टेस्टर की मदद से यहाँ पर पॉइंट जो देख सकते रहेंगे पॉइंट है, इस, इसे हम एडजस्ट करते हैं। यहाँ से घुमा करके हम सेट कर लेंगे, 10 कर लेंगे, 12 कर लेंगे, जो भी हमारा रिक्वायरमेंट रहता है। जैसे कि एग्जांपल हमारा आ, जो कंप्रेसर है वो 12 एम्पियर ले रहा है, एग्जांपल के 12 एम्पियर ले रहा है तो हम यहाँ पर 12 एम्पियर सेट कर देंगे। और जैसे ही 12 एम्पियर से ज़्यादा कंप्रेसर लोड लेगा वो टाइम में क्या करेगा, ये प्रोटेक्ट करेगा, ट्रिप करा देगा। ट्रिप करा देगा तो क्या होगा, Contactor से आउटपुट यहाँ तक पावर आएगा बट यहाँ से आगे नहीं पास होगा। यहाँ से आगे जो टी वन टी टर्मिनल है यहाँ से आगे पास नहीं होगा। वो टाइम में हमें चेक करना होगा, चेक करेंगे तो Contactor से आउट हो रहा है बट यहाँ से आगे पास नहीं हो रहा है। वो कंडीशन में देख सकते हैं यहाँ से पास नहीं होगा तो वो कंडीशन में जो रेड कलर का दिख रहा है उसे हमें दबा करके रीसेट करना रहता है। उसके लिए और भी आगे और भी जानेंगे समझेंगे। ये नॉर्मल इस तरह से हो गया। ये मॉडल का Contactor है तो यहाँ पर देख सकते रहेंगे इसमें जो है 3 फेस दिया हुआ है, नीचे 3 फेस है, ऊपर जो दिया हुआ है दो, दो एन सी दो एन ओ है। ये एन सी एन ओ क्या है ये भी हम जानेंगे। आ, इसके अंदर भी देख सकते रहेंगे एम्पियर सेट करने के लिए दिया हुआ है। तो यहाँ पर भी अलग मॉडल था, यहाँ पर भी अलग मॉडल है। मॉडल थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता रहेगा अलग अलग कंपनी का। यहाँ पर रेड कलर का स्टॉप है और ब्लू कलर का जो है रीसेट करने के लिए दिया हुआ है।
आ, इसका रीसेट करने के लिए, स्टॉप करने के लिए क्या फंक्शन है, जैसे कि एग्जांपल हमारा कंप्रेसर चल रहा है, इमरजेंसी में कुछ बंद करना है तो टाइम में रेड कलर का दबाएंगे तो यहाँ से पावर आगे नहीं जाएगा, यहाँ से स्टॉप हो जाएगा। और रीसेट करने के लिए कब होता है, जब कंप्रेसर लोड ज़्यादा ले रहा है और यहाँ से पावर आउट नहीं हो रहा है, Contactor तक आ रहा है, Contactor से ओवरलोड से आउट पावर नहीं हो रहा है, वो टाइम में हम क्या करेंगे, रीसेट करेंगे, तभी जाके यहाँ से आगे पावर आउट होता है तीनों फेस से। आ, नहीं तो नहीं होगा, क्योंकि हाई एम्पियर ले रहा है या क्या रीजन है, प्रॉब्लम है, उसे हम चेक करेंगे, ट्रबल को फाइंड करके वापस रीसेट करेंगे तभी ऑन होगा, यहाँ से आगे पावर जाता है। ये चीज़ इसके साथ में सेफ्टी लगा रहता है, सेफ्टी प्रोटेक्शन रहता है। ये ओवरलोड है, ये जो है थर्मल जो है थर्मल प्रोटेक्शन ओवरलोड है। और इसका जो है नाम जो अलग अलग कंपनी का डिफरेंस बहुत से आते हैं, क्या क्या चीज़ आते हैं वो अलग रिव्यू करेंगे, देखेंगे जो कौन सा कंपनी का अच्छा रहता है क्या रहता है। अभी से सेट करने के लिए यहाँ पे देख सकते रहेंगे, यहाँ पे एक ग्लास दिया हुआ सेफ्टी के लिए, यहाँ से पुश करके इस तरह से नॉब रहता है, लॉक रहता है, खींच करके बाहर निकालेंगे। निकाल करके यहाँ पे भी देख सकते रहेंगे सेम दिया हुआ है, यहाँ पे भी एक नौ दिया हुआ है, यहाँ पे Screw ड्राइवर की मदद से हम घुमा करके सेट करेंगे, एडजस्ट करेंगे। इसमें जो है आप देख सकते हैं सात एम्पियर से लेकर के दस एम्पियर तक का दिया हुआ है। दूसरा जो दिया था बारह एम्पियर तक दिया था, आठ एम्पियर से लेकर के। इसमें कुछ ज़्यादा है एम्पियर है, यानी कि लो वोल्टेज पे भी ये वर्क लो एम्पियर के लिए भी यूज कर सकते रहेंगे। आ, उसके बाद यहाँ से भी देख सकते रहेंगे टेस्ट के रीसेट के लिए दिया हुआ है, कुछ टेस्ट वगैरह करना रहता है या रीसेट चेक करवा करना रहता है, तो यहाँ से कुछ आता है एरो मालूम चलता है। ये जो है सेट करने के लिए ऑटो है और इसमें हावर्स के हिसाब से भी सेट कर सकते रहेंगे, ये भी इसमें एक एडवांस फीचर रहता है, हावर्स के हिसाब से रहता है। और जो ऑटो रहता है यहाँ पे लॉक और अनलॉक कर दिया हुआ है, मैनुअली दिया हुआ है रीसेट वगैरह करने के लिए या फिर सेट एडजस्ट करने के लिए भी। हम आगे लाइव में पावर के साथ चेक करके दिखाएंगे, बताएंगे। बट ये वीडियो हमारा जो नए technician लोग रहते हैं, काम करते हैं, तो उन्हें मालूम होना चाहिए सबके बारे में, Contactor के बारे में, कैसे क्या काम करता है ये, इसका फीचर फंक्शन क्या रहता है। तो बेसिक ये जो है नॉर्मल यहाँ से सेट करना एडजस्ट करना हो गया है। आ, उसके बाद और भी हम जानेंगे इसका एन ओ एन सी जो रहता है ये क्या चीज़ रहता है। आ, जैसे कि आप देख सकते रहेंगे यहाँ पर जो है चार पॉइंट दिख रहा है, नीचे जो है तीन ही दिख रहा है। तो इसमें से क्या है, दो एन सी लिखा हुआ है, एन सी मीन्स हो जाता है नॉर्मल क्लोज, जैसे कि दो एन सी नॉर्मल क्लोज हो जाता है। यहाँ से पावर देंगे तो सीधा आउट हो जाता है। अभी आपको मीटर से चेक करके दिखाते हैं जिससे आपको कंफर्म आइडेंटिटी होगा। इसके अंदर जो है एन सी मीन्स क्या हो जाता है, एन ओ मीन्स क्या हो जाता है, ये क्यों लगाया जाता है। जैसे कि आपको बता दें यहाँ से 3 फेस ऊपर से नीचे पावर जब देंगे तो ऊपर से पावर नीचे आउट होता है। अभी नहीं शो कर रहा है, क्यों नहीं शो कर रहा है, क्योंकि इसके अंदर ऑक्सिलरी है ऑन नहीं है। वो कंडीशन में जो एन सी रहता है कंटिन्यूटी शो कर रहा है, आप देख सकते रहेंगे। एन ओ है, यहाँ पे चेक करते हैं तो यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं शो कर रहा है, देख सकते रहेंगे। आ, क्यों नहीं कंटिन्यूटी शो कर रहा है, क्योंकि इसमें पावर नहीं है। जब पावर आएगा तो पॉइंट जो है एन ओ एन सी हो जाए, जो एन ओ है वो एन सी हो जाता है।
आ, इसका जो है आगे डायग्राम में भी हमने बनाया हुआ है, समझाया हुआ है इसका एन ओ एन सी क्या रहता है, क्यों ज़रूरत रहता है। अभी यहाँ पर देख सकते हैं एन सी एन सी शो कर रहा है, एन ओ एन सो नहीं शो कर रहा है। ये मॉडल कोई सा भी हो, जो एन सी और एन ओ रहता है, एन सी मिस हो जाता है, नॉर्मली क्लोज हो जाता है, यानी कि वहाँ से कंटिन्यू टू कंटिन्यू पावर जाएगा। एन ओ फिर मिस हो जाता है, उसमें एन ओ नॉर्मली ओपन रहता है, वहाँ से पावर आगे आउट नहीं होता है। जब इसमें एनालाइज होगा, इसमें पावर जाएगा, जब Contactor पुश होगा, प्लंजर अटैच होगा, तब जाके ही यहाँ से आगे पावर आउट होता है। तो बेसिक इसका Contactor का वर्किंग यही रहता है। आगे आप देख सकते हैं हमने डायग्राम बनाया हुआ है, तो यहाँ पर कंप्रेसर का और मोटर का थर्मोस्टेट के साथ में बनाया हुआ है, दिखाया है कैसे कैसे वर्क करता है, क्या चीज़ के लिए एन ओ एन सी के लिए Contactor में लगा रहता है, तो यूज होता है एसी में। यहाँ पर देख सकते रहेंगे जो L L one, L two, L three three था पावर, ये 3 फेस के ऊपर से जो यहाँ पर बना हुआ था। यहाँ पर 4 पॉइंट है, तो एक न्यूट्रल के लिए दिया हुआ है। यहाँ से तीनों फेस ऊपर से नीचे डायरेक्ट आ जाता है जब इसमें पावर आता है थर्मोस्टेट के माध्यम से या फिर जो भी स्विचेस के माध्यम से जो ऑटोमेटिक तरीके से रन कराना रहता है। आ, इसके अंदर जो कॉइल दे सकते रहेंगे, 3 फेज जो रहता है डायरेक्टली यहाँ पर कंप्रेसर को दिया हुआ है, फेस जो रहता है, और ये कभी ऑटोमेटिक वर्क करेगा जब थर्मोस्टेट टेम्परेचर सेट करेगा, एडजस्ट करेगा, तो इसके अंदर पावर आता है, कॉइल आता है। तो आगे इसका और आगे जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा, तो इस, दूसरे पार्ट में जानेंगे इसका कनेक्शन वगैरह डिटेल्स में कैसे वर्क करता है, क्या फीचर रहता है। तो ऐसा करता हूँ आपको जरूर कुछ इन्फॉर्मेशन मिला रहेगा। इसी तरह से और जानकारी के लिए हमसे जुड़े रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते रहेंगे। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आता है, ऑल नोटिफिकेशन आता है, उसे ऑन जरूर करें, जिससे कुछ भी इस तरह से इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो बनाएं आपके पास भेज सके और आप भी जान सके, सीख सके, देख सके। ये वीडियो का फीडबैक दीजिए, कोई जानकारी मिला या नहीं मिला, आगे क्या चीज़ के बारे में जानना देखना चाहेंगे। अगर आप Contactor या रिले कोई सा भी स्पेयर पार्ट्स खरीदना चाहते हैं तो बहुत से स्पेयर पार्ट्स का भी ऑफर चल रहा है, उसका नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, विजिट करके या बाई कर सकते रहेंगे, इसका फ़ायदा ले सकते रहेंगे। आज आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.